अगर आप टैक्स के लॉयर बनना चाहते हो तो आपके लिए Tally जरूरी है। अगर आप सीए बनना चाहते हो तो आपके लिए जरूरी है। सीएमए बनना चाहते हो तो आपके लिए जरूरी है। उसका टारगेट है बीबीए प्लस एमबीए, वो भी Tally सीख रहा है। भाई तेरे किस काम की? कोई गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहा है, एसएससी, रेलवे, बैंक, वो भी Tally कर रहा है। भाई क्यों कर रहा है, क्या किस काम की? हाय बच्चों, कैसे हो आप? बढ़िया सभी। स्वागत है आपका अपने चैनल Accounting Guruji में। मैं एक चीज बहुत ज्यादा देख रहा हूं जो एक निगेटिव मैसेज सबके बीच में जा रहा है, Tally Course. तो आज मैं आपको बताऊंगा Tally Course किसे करना चाहिए, किसे नहीं, और Tally Course कौन सा करना चाहिए। क्योंकि मैं देख रहा हूं कॉमर्स वाले बच्चे जो ट्वेल्थ कर लेते हैं उनको पहले मन में ये होता है कि मैं कॉमर्स का स्टूडेंट हूं, मुझे तो Tally करना ही करना चाहिए। दूसरा, आर्ट वाले बच्चे भी Tally Course कर रहे हैं, साइंस वाले बच्चे भी Tally Course कर रहे हैं। आप कॉमर्स के एक स्टूडेंट हो, आपको टीचर बनना है, आपको एमबीए करके कंपनी में जाना है, आपको बैंक में जाना है, आपको गवर्नमेंट जॉब में जाना है, तब भी आप Tally Course कर रहे हो। तीसरा, अगर आप Tally Course कर रहे हो तो Tally Course का कौन सा वर्जन करना चाहिए। और बहुत लोगों को तो ये भी नहीं पता है कि Tally Course के अलावा भी Accounting के और सॉफ्टवेयर्स आते हैं, जैसे मार्ग, जैसे आपका बिजी, जैसे और भी हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है कॉमर्स वाले बच्चों के लिए भी और उन बच्चों के लिए भी जो Tally Course के बारे में कर चुके हैं या करना चाहते हैं, क्योंकि आज की वीडियो देखने के बाद आप वाकई में क्लियर कर दूंगा। ठीक है, मैं जब मैं इलेवेंथ क्लास में था, ये बात है सन 2006 की, तब मैंने Tally Course कर लिया था। उसके बाद मैं भी इसी तरह की भाई कॉमर्स का स्टूडेंट हूँ, Tally Course कर लेता हूँ, लेकिन मुझे उसका बेनिफिट मिला क्योंकि मैंने ट्वेल्थ करती Accounting की जॉब की, पाँच से सात साल मैंने जॉब की। उसके बाद मेरी एक कॉलेज में कलर की जॉब लग गई जहाँ पे मैंने Tally का यूज़ किया, Accounting का। उसके बाद मैं टीचर बना और आठ से नौ साल मैंने टीचिंग की, मतलब उस कॉलेज में मैंने तेरह साल जॉब की। और उसके बाद फिर मुझे रियलाइज़ हुआ कि हाँ, ये Tally के बारे में मिथ फैली हुई है जो आज मैं क्लियर कर दूंगा। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले बताऊंगा आपको। देखो, Accounting के Tally ही नहीं और भी कोर्स हैं, जैसे मार्ग और बीजी, ये और भी बहुत सारे, लेकिन उनमें से 90% यूज Tally का होता है। बाकी 10% जो बिजनेसमैन है इंडिया में वो मार्ग और बीजी का यूज करते हैं। तो अगर आपको मौका मिले बीजी और मार्ग सीखने का तो वो भी सीख सकते हो, लेकिन ज्यादा जो डिमांड है वो Tally की है। तीसरा, Tally के बारे में बता दूं आपको, जो लेटेस्ट वर्जन है वो Tally Prime है। तो अगर आप कहीं पर भी Tally Course सीखने के लिए जा रहे हो तो लेटेस्ट वर्जन ही सीखें, क्योंकि उसमें ई वे बिल और <clears throat> डिटेल्स वगैरह, एक्सपोर्ट, ये सब चीज़ें उसमें इजीली हो जाती हैं और कनेक्टिविटी रहती है तो ऑनलाइन भी जुड़ा रहता है। कभी-कभी क्या होता है, कुछ सेंटर्स वाले Tally का पुराना, जैसे ERP 9 है, ERP 7 है, <clears throat> वो सिखा देते हैं और उसके बाद हमें रियलाइज होता है कि इसका लेटेस्ट वर्जन तो रह ही गया। समझ गए? तीसरी बात, अगर कहीं से भी Tally Course करते हो तो खाली Tally Course नहीं करना है। Tally Course में Tally में कैसे अकाउंट्स करना है, इसके साथ साथ Accounting की बहुत सारी चीजें हैं, जैसे ई वे बिल कैसे भरा जाता है, जैसे जो बिल होते हैं वो कैसे काम करते हैं, है ना, कोरस्पॉन्डेंस फाइलिंग क्या होती है, टैक्स कैसे भरा जाता है, जीएसटी रिटर्न कैसे भरी जाती है, ये सब चीजें आपको सीखनी चाहिए, तभी जाके आप एक अकाउंटेंट बनेंगे।
अब बात आती है मेन बात कि Tally Course किसे करना चाहिए और किसे नहीं। सबसे पहली बात, अगर आपने इलेवेंथ कर लिया है, ट्वेल्थ कर लिया, आप ग्रेजुएशन में हो, ग्रेजुएशन कर लिया, अब तक Tally Course नहीं किया और आपको हर तीसरा बंदा ये कह रहा है कि यार Tally Course कर लेते हैं, ये आपके मन में आ रहा है, तो पहले समझ लो Tally Course का यूज कहां पर है। Tally Course का यूज सिर्फ और सिर्फ अकाउंटिंग की जॉब में है। अगर आप अपना कोई बिजनेस करना चाहते हो, ये दो पर्सन, या तो अपना कोई बिजनेस करना है आपको इन फ्यूचर, आपको लगे कि हाँ कभी अपना कोर्स करना, अपना बिजनेस करना पड़ेगा, तो वहां पे आप खुद ही अपने बिजनेस की अकाउंटिंग कर सकते हो, या फिर आपका जो अकाउंटेंट है वो आपको बुद्धू नहीं बनाएगा क्योंकि आप Tally जानते हो, तो आप उसको समझ सकते हो वो काम कैसा कर रहा है। लेकिन अगर आप, हाँ, दूसरा आप अकाउंटेंट बनना चाहते हो, सीए बनना चाहते हो, टैक्स के लॉयर बनना चाहते हो, मैं आपको बता देता हूँ, पॉइंट्स बता देता हूँ किन किन जगह पर ये जरूरी होता है, तो ध्यान से देख लेना। अगर आप टैक्स के लॉयर बनना चाहते हो तो आपके लिए Tally जरूरी है। अगर आप सीए बनना चाहते हो तो आपके लिए जरूरी है। सीएमए बनना चाहते हो तो आपके लिए जरूरी है। अकाउंटेंट बनना चाहते हो तो आपके लिए जरूरी है। अगर आप अकाउंट्स के टीचर बनना चाहते हो, ठीक है, अकाउंट्स की टीचिंग करनी है, टीचर बनना चाहते हो तब भी जरूरी है, क्योंकि आप बच्चों को उसके बारे में बता पाओगे, आप सीखोगे तभी आप आगे बच्चों को बता पाओगे Tally क्या है। क्योंकि आजकल एक चैप्टर आता है कॉमर्स में इलेवन ट्वेल्थ में कंप्यूटर अकाउंटिंग, तो उसमें Tally के बारे में भी है, तो वो आपको काम आएगा। दूसरा, आप यहाँ पर अगर लॉयर बन गए हो, टैक्स ये बन गए आप और बिजनेसमैन बनना चाहते हो, और अगर आप बिजनेसमैन बनना चाहते हो तो आपके लिए इन सब कंडीशंस में आपको Tally सीखनी है। इसके अलावा मैं देख रहा हूं कोई बच्चा एमबीए करने जा, उसका टारगेट है बीबीए प्लस एमबीए, वो भी Tally सीख रहा है, भाई तेरे किस काम की। कोई गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहा है, एसएससी, रेलवे, बैंक, वो भी Tally कर रहा है, भाई क्यों कर रहा है, क्या किस काम की। देखो पैसा ही खराब करना है, नॉलेज ही लेनी है तो बहुत सारे कोर्स हैं, जैसे पर्सनालिटी डेवलपमेंट पीडी, जैसे English speaking course, computer application course, languages, computer languages course, foreign languages course, digital marketing, digital graphics, ये सब कोर्सेज हैं जिन्हें करके आप आगे जॉब भी ले पाओगे। वरना आप सभी जानते हो Tally करने के बाद कहीं दस हजार की जॉब नहीं मिलती आज की डेट में। अकाउंटेंट की ये स्थिति है। आपको प्रोफेशनल होना जरूरी है, एक्सपीरियंस जरूरी है, तब जाके एक अच्छी सैलरी की जॉब Tally में मिलती है। तो भाई जो ये मिथ फैला हुआ है कि जाओ Tally कर लो, सब बच्चे कोर्स कर रहे हैं, इसी वजह से हर गली मोहल्ले में छोटे छोटे इंस्टीट्यूट खुल चुके हैं जिन्हें खुद अच्छी तरह Tally नहीं आती वो भी सिखाने लग जा रहे हैं। मैंने दो साल अपने इंस्टीट्यूट में Tally सिखाई है विथ सर्टिफिकेट मात्र टू थाउजेंड रुपीज में। मेरा पर्पस पैसा कमाना नहीं था, मेरा पर्पस था बच्चों को लायक करना। और हमारे बैच के जितने भी बच्चों ने किया उनमें से मैक्सिमम एकदम जॉब पे चले गए, चाहे वो कम सैलरी पे कि ज्यादा पे, मात्र दो हजार में। उसके बाद मैंने कोर्स कराना बंद कर दिया था किसी और रीजन की वजह से। और ठीक है, तो मेन बात यह है दोस्तों कि आप पहले जरूरत को समझो, हर एक बच्चा Tally के पीछे मत भागो। अगर आप इनमें से किसी फील्ड में जाना चाहते हो तो आपके लिए Tally Course या अकाउंटिंग का कोर्स जरूरी है। अदरवाइज आप अपने टारगेट को लेकर काम करें। अगर आप एमबीए करना चाहते हो तो आप कैट की तैयारी करें। आप गवर्नमेंट जॉब पे जाना चाहते हो तो आप मैथ्स इंग्लिश की कोचिंग लें। अगर आप आ, कोई टीचर बनना चाहते हो किसी और सब्जेक्ट का तो अपनी थोड़ी सी पर्सनैलिटी सुधारें, अपने एग्जाम्स की तैयारी करें। अगर आप कोई और काम करना चाहते हो तो उस पर फोकस करें। लेकिन हाँ, इसके अलावा Tally करना मेरे ख्याल से सही नहीं है। आपका क्या कहना है इस बारे में? कमेंट बटन ऑन है तो कमेंट कर सकते हैं, अपने व्यूज दे सकते हैं, क्योंकि ये भारत है, सबको आज़ादी है अपने व्यूज देने की। आप भी जरूर से दीजिएगा। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कर देना। और ऐसी मोर मोटिवेटेड, इंफॉर्मेटिव और एग्जाम और करियर रिलेटेड वीडियोस के लिए अपने इस चैनल को सपोर्ट करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you.